दोस्तों, साउथ के 10 मुस्लिम एक्टर्स जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे। साउथ इंडियन एक्टर्स की फ़ैन फॉलोइंग सिर्फ साउथ में नहीं बल्कि बॉलीवुड से लेकर नेपाल, चीन, दुबई और अमेरिका जैसे देशों में बहुत ज़्यादा है। और आज के समय में साउथ इंडियन एक्टर्स की फ़ैन फॉलोइंग उनकी कमाल की फिल्मों की वजह से है। सभी देशों में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। इसीलिए आज हम साउथ के उन एक्टर्स के बारे में बताएंगे जो कि मुस्लिम हैं। इनमें से कुछ तो ऐसे भी हैं जो नाम से हिंदू लगते हैं पर असलियत में वो मुस्लिम हैं। इसीलिए आज के इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर टेन, आर्य। दोस्तों, साउथ के स्मार्ट और इंटेलिजेंट एक्टर आर्य भी मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जिनका असली नाम है जमशाद सैथी राकत और ये भी लोगों के साउथ के फेवरेट एक्टर्स में से एक हैं, क्योंकि दोस्तों इनकी एक्टिंग इतनी कमाल की होती है कि उनके फैंस का दिल खुश हो जाता है और फैंस उनकी अगली फिल्म का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। इन्होंने कई कमाल की फिल्मों में काम किया है, जिनमें से उनके कुछ फिल्मों के नाम हैं टेडी, एनिमी और गामा मुनि और इसी के साथ ही बहुत सी ज़बरदस्त और भी फिल्में हैं। नंबर नाइन, ममूटी। ममूटी एक प्रसिद्ध मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के एक्टर हैं। इनका असली नाम मोहम्मद कुट्टी मडी परम्बिल इस्माइल है। ममूटी ने अपना एक्टिंग करियर 1979 में मलयालम फिल्म इंडस्ट्री से शुरू किया था और तब से लेकर अब तक ये 380 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं और एक मुस्लिम हैं। इन्होंने अपने करियर के दौरान बहुत सारे अवार्ड और नॉमिनेशंस भी जीते हैं, जैसे कि Padmashri, Padma Bhushan, national film award, Filmfare award और कई और। दोस्तों, इन्होंने तेलुगु, तमिल, हिंदी और कन्नड़ फिल्मों में भी काम किया है। लोगों द्वारा ममूटी की एक्टिंग को बहुत पसंद किया जाता है और इनकी बहुत रिस्पेक्ट की जाती है और इन्हें मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के एक बड़े सितारे के रूप में जाना जाता है। ये एक बहुत ही फेमस और सक्सेसफुल एक्टर हैं और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में इनकी जगह बेहद खास है। नंबर एट, शाम। वैसे तो ये फिल्मी दुनिया में शाम के नाम से मशहूर हैं, लेकिन असल में ये मुस्लिम हैं और इनका पूरा नाम शमसुद्दीन इब्राहिम है। इन्होंने अपने एक्टिंग करियर को लगभग तीस साल से अधिक समय तक जारी रखा और हम आपको बता दें कि शमसुद्दीन इब्राहिम ने अपनी फिल्मी करियर में कई महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और अपनी एक फिल्म में तो एक किरदार को निभाने के लिए इन्होंने अपनी जान की भी परवाह नहीं की थी, क्योंकि इस फिल्म के कैरेक्टर को प्ले करने के लिए 12 दिन तक वो जगे रहे थे और अगर उनकी जगह कोई और होता तो वो ऐसा करने के लिए कम से कम 100 बार सोचता और यही वजह है कि आज ये फिल्म इंडस्ट्री में इतने सक्सेसफुल हैं। शमसुद्दीन इब्राहिम फिल्म में एक्टिंग करने के साथ साथ टीवी शोज और रेडियो एक्टिव में भी भाग लिया है। इन्होंने फिल्मी करियर के दौरान कई नेशनल अवार्ड भी जीते। Number seven, Riyaz Khan. Actor और बॉडी बिल्डर रियाज खान ने बहुत सारी टॉलीवुड और कोल्ड फिल्मों में एक्टिंग की है और बाकी एक्टर्स की तरह रियाज भी मुस्लिम कम्युनिटी से ही बिलोंग करते हैं।
अगर आपने साउथ की ज़्यादातर फ़िल्में देखी होंगी तो आपने किसी न किसी फ़िल्म में रियाज को भी ज़रूर नोटिस किया होगा, क्योंकि कई फ़िल्मों में उनकी एक्टिंग इतनी ज़बरदस्त है कि उन्हें देखते देखते लोगों का पेट नहीं भरता और लोग उनकी फ़िल्मों को बार बार देखने के बाद भी बोर नहीं होते। नंबर सिक्स, रशीन रहमान। दोस्तों, रशियन रहमान रहमान के नाम से फ़ेमस हैं। रहमान तेलुगु फ़िल्म इंडस्ट्री के one of the top actors में से एक हैं। रहमान ने 200 से ज़्यादा फ़िल्मों में एक्टिंग की है, जिसकी वजह से साउथ इंडियन एक्टर्स की लिस्ट में इनका नाम काफ़ी आगे आने लगा है। और दोस्तों, इसके अलावा तमिल और तेलुगु सिनेमा में रहमान और रघु के नाम से भी ये जाने जाते हैं। अब दोस्तों, इनके इतने अलग अलग नाम इसीलिए हैं क्योंकि ये तमिल और तेलुगु फ़िल्म में भी काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस है, जिसकी वजह से पूरी फ़िल्म इंडस्ट्री में इनका काफ़ी ज़्यादा दबदबा बना रहता है। Number five, Mohammed Ali Basha. Comedian और टीवी प्रेजेंटर अली को आपने बहुत सारी साउथ की फ़िल्मों में एज अ कॉमेडियन देखा होगा। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अली हज़ार से ज़्यादा तेलुगु फ़िल्मों में एक्टिंग कर चुके हैं। साउथ की बहुत सारी फ़िल्मों में इन्हें कॉमेडी करते हुए देखा जाता है। इनकी कॉमेडी इतनी लाजवाब होती है कि कोई भी अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाता। अली को दो नंदी अवार्ड और दो फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुके हैं। इन्हें साउथ का दूसरा ब्रह्मादालम भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने अपने करियर में इतनी फ़िल्में करनी हैं कि साउथ की हर चौथी पांचवी फ़िल्म में यही नज़र आते हैं और सभी फ़िल्मों में उनकी कॉमिक टाइमिंग और कॉमेडी इतनी लाजवाब होती है कि कोई भी अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाता। नंबर फोर, नसार। अब इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पर हैं director, producer, dubbing artist, singer और पॉलिटिशियन नसार। दोस्तों, नसार एक मुस्लिम हैं जिनका पूरा नाम है मोहम्मद हनीफ नसार, जिनकी एक्टिंग का तो भाई हर कोई दीवाना है। दोस्तों, आपने नसार को कई साउथ की फ़िल्मों में देखा होगा, जो कन्नड़ से लेकर मलयाली और तमिल से लेकर तेलुगु फ़िल्मों में काम कर चुके हैं। खासकर बाहुबली में इनके द्वारा निभाया गया बिज्जल देव का किरदार तो बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस हुआ और बहुत सारे लोग तो उन्हें आज भी बिज्जल देव के नाम से जानते हैं। दोस्तों, नसार खास करके सीरियस रोल ही करते हैं और साउथ इंडस्ट्री में इनकी बहुत ज़्यादा इज्जत है और हर कोई इनका नाम बहुत ही अदब के साथ लेता है। ये ऐसे एक्टर हैं जो बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ हैं। वैसे तो इन्होंने अपने करियर में बहुत सारी बड़ी बड़ी फ़िल्मों में काम किया, लेकिन इसके बावजूद भी इनके पास एटीट्यूड बिल्कुल भी नहीं है। नंबर थ्री, अजमल आमिर। अजमल आमिर एक फ़ेमस मलयालम और तमिल फ़िल्म एक्टर है। ये एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। अजमल आमिर ने अपनी फिल्मी करियर 2007 से मलयालम फ़िल्म प्रणयकलम से शुरू किया था। अजमल आमिर को नेचुरल एक्टिंग स्टाइल और वर्सेटाइल एक्टिंग के लिए जाना जाता है।
अजमल आमिर के साथ उनकी पर्सनैलिटी और लुक्स भी लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं, इसीलिए ये अपने फैंस के बीच काफ़ी पॉपुलर हैं और सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहते हैं। नंबर टू, फहद फाजिल। दोस्तों, पिछले कुछ समय में इन्होंने अपने करियर में बहुत सारी बड़ी बड़ी फिल्मों में काम किया है और साउथ इंडस्ट्री ही नहीं बल्कि पूरे भारत में इनकी एक्टिंग के लोग दीवाने हो चुके हैं। पुष्पा और विक्रम जैसी मूवीज़ में इनकी एक्टिंग को देखकर ये तो पता चल चुका है कि ये कितने ज़्यादा टैलेंटेड एक्टर हैं। इन दोनों ही मूवीज़ में फहद फाजिल ने अपनी एक्टिंग का लोहा पूरी दुनिया को मनवा दिया। आपको बता दें कि फहद फाजिल मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं, जो अपने दम पर आज बहुत सारे लोगों के दिलों पर राज कर रहे हैं। आने वाले समय में ये पुष्पा टू फिल्म में मेन विलन के तौर पर नजर आएंगे, जिसको लेकर फैंस बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। और पुष्पा के सक्सेस के बाद पुष्पा टू की हाइट भी तगड़ी बनने वाली है। इस फिल्म के बाद फहद फाजिल की पॉपुलैरिटी और भी बढ़ने वाली है और इसके अलावा और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी मूवीज़ में फहद फाजिल नजर आने वाले हैं, जिसके लिए लोगों में काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है। नंबर वन, दुलकर सलमान। ये एक फेमस मलयालम और तमिल फिल्म इंडस्ट्री के अभिनेता हैं और ये बहुत मलयालम फिल्मों के कारण ही जाने जाते हैं, लेकिन ये तमिल, तेलुगु और हिंदी फिल्म में भी काम कर चुके हैं। दोस्तों, ये एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। दुलकर के पिता मशहूर अभिनेता ममूटी भी मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर रह चुके हैं। दुलकर ने अपने करियर की शुरुआत 2012 में मलयालम फिल्म सेकंड शो से की थी और उसके बाद से वो कई प्रसिद्ध मलयालम फिल्मों में काम कर चुके हैं। दुलकर की कुछ सुप्रसिद्ध फिल्मों में Charlie, okay Bangaram, Maharathi, Zoya Factor और सीतारमन शामिल है। वो एक बहुत ही सफल और प्रसिद्ध अभिनेता हैं और उनके फैंस उनके बेहद काबिल और लाजवाब एक्टिंग का बहुत सम्मान करते हैं। सलमान हॉट एंड स्मार्ट होने के साथ साथ उनके अंदर कई और खूबियां भी हैं, क्योंकि ये साइड में प्लेबैक सिंगिंग तो करते हैं और साथ में फिल्म प्रोड्यूस भी करते हैं। उनकी पॉपुलैरिटी यहाँ तक बढ़ चुकी है कि आज ये जो भी कपड़ा पहनते हैं वो हाई ट्रेंड बन जाता है। तो प्यारे दोस्तों, आपको SOuth Actors में से कौन सा एक्टर सबसे अच्छा लगता है, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।